हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Fried Rice, जिसमें हमने बहुत सारी सब्जियाँ भी डाली हैं। तो यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनने वाली है। तो आप भी इस तरह से बनाएँ, बच्चे भी सब्जियाँ खाने से मना नहीं करेंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम तेल में जीरा और सरसों का फ़ोरन देंगे। जब ये चटकने लगे तो इसमें हम छोटी बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, हरी मिर्च और करी पत्ता डालेंगे और इसे थोड़ी देर भूनेंगे। जब यह भुन जाए तो इसमें हम मूंगफली के दाने डालेंगे, इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे। अब हम इसमें चना दाल और उड़द दाल डालेंगे और इसे भी थोड़ी देर हम भून लेंगे। हमने दाल दो दो चम्मच ही लिया था। हरी सब्जियों में हमने वो सब्जियाँ डाली है जो हमारे घर में अवेलेबल थी और साथ में जो हमें पसंद है। ब्रोकली, मटर के दाने, गाजर और बीन्स, इन सभी को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे ज़्यादा भुनना नहीं है। तो जब दाल अच्छे से भुन जाए तो अब हम सभी सब्जियों को इसमें डाल लेंगे और इन्हें थोड़ी देर हम सॉफ्ट होने तक भुनेंगे। आप चाहें तो कम या ज़्यादा भी भुन सकते हैं, वो आपकी पसंद के ऊपर डिपेंड करता है। अब हम इसमें नमक और हल्दी डाल देंगे। इसमें हमें कोई मसाला ऐड नहीं करना है, बिन मसाले के भी ये बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप चाहें तो इसमें मसाला और मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, पर हमने हरी मिर्च डाला है इसलिए हम इसमें मिर्च पाउडर नहीं डाल रहे हैं। और हरी सब्जियों में आपको जो पसंद है वही सब्जी डालें। हमारी सब्जी पक चुकी है तो अब इसमें हम चावल डाल रहे हैं। आप चाहें तो बचे हुए चावल डालें या फिर आज के ताज़ा बनाए हुए चावल को भी इस तरह से भुन सकते हैं। अगर कुछ सब्जी बनाने का समझ में ना आए तो आप इस तरह से इसे भुन लें। बच्चों को भी यह Fried Rice बहुत पसंद आती है और साथ में इसमें काफ़ी सारे वेजिटेबल्स भी हैं, तो बच्चे इसे निकाल नहीं पाएँगे, इसीलिए हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था। तो अब बस इसे मिलाने की देर है और हमारा Fried Rice रेडी हो जाएगा। लेकिन इसमें अभी एक इंग्रेडिएंट रह गया है, नींबू। हमने इसमें एक नींबू का रस डाल दिया है। आप चाहें तो इमली भी डाल सकते हैं, पर नींबू काफ़ी अच्छी है हेल्थ के लिए, तो हमने नींबू ही डाला। और अब बस इसे मिला देने की देर है और हमारा Fried Rice बनकर तैयार है। गर्मा-गर्म टेस्टी और हेल्दी सा Fried Rice आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई करें, घर में सभी को ज़रूर पसंद आएगी। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you.